कभी नहीं जाती उसके बाहर, कभी नहीं जाती। यदि रावण साधु का भेष नहीं बनाया होता तब। तो ये क्या खुद की पत्नी भी धोखा खा सकती है तो आप आदमी किस दे इसलिए जब कभी भी कोई धार्मिक चीज़ में अगर आए तो उसे एक बार जाँच परख लीजिएगा। हम ये नहीं कहते हैं कि सब गलत है, लेकिन जाँच आज भी जब भी थकान होती है तो हम इसको देखते हैं, याद आती है कि ज़िंदगी में ये मत सोचना तुमने कितना किया, सोचना कि तुम कितना कर सकते थे। समझ में आया कि नहीं? तो कहानी मत समझिए, क्या है ये? लीला है। समझ में आ गया लीला? तो कहते हैं राम लीला। <laughs> तो रामायण रामायण किसने रचना किया भैया? किसने? वाल्मीकि, महर्षि वाल्मीकि। वाल्मीकि, वाल्मीकि में ऐसे रहेगा ना, अंदाजे कभी कभी सही हो जाता है, कभी गलत हो जाता है। वाल्मीकि जी ने महाभारत रामायण की रचना किया। प्रारंभ में इसमें श्लोकों की संख्या जो थी बारह हज़ार थी, लेकिन बाद में इसमें कितना हो गया? चौबीस हज़ार। कितने हज़ार हो गए? चौबीस हज़ार। ठीक है। महा रामायण के जो खंड है, क्या है? खंड है, उन्हें क्या कहा जाता है? भाग बोले तो लेसन। रामायण में एक तरह का लेसन समझिए। देखिए उस आज के चीज़ों से मिला लीजिएगा तो समझने में आसानी होगा। हम भाग पढ़ाते रह जाएँगे समझ, लेसन बोलेंगे तुरंत समझ में आएगा। कितना लेसन है? सात। इसके लेसन को क्या कहा जाता था? कांड। क्या कहा जाता है? कांड। कितने कांड है? सात। अब इसमें दो ही चीज़ पूछता है, सबसे बड़ा कांड कौन सा है? युद्ध कांड। सबसे बड़ा कांड युद्ध कांड। और सबसे महत्वपूर्ण कांड कौन सा है? सुंदर कांड। कौन सा कांड? सुंदर कांड। अक्सर देखते होंगे पंडित जी आते होंगे, क्या है भैया, तो सुंदर कांड हो रहा है, यज्ञ वगैरह होगा बहुत बड़े पैमाने पर, और पंडित जी एकदम लय में गाएँगे एकदम बढ़िया सुंदर कांड। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो महा सॉरी रामायण के खंडों को क्या कहा गया? कांड। कितने कांड है? सबसे बड़ा कांड युद्ध कांड। कौन सा कांड? युद्ध कांड। कौन सा कांड? युद्ध कांड। मटेरियल में नहीं लिखा होगा तो आप लोग लिख लेंगे वहाँ पे कांड में। और सबसे महत्वपूर्ण कांड सुंदर कांड। कौन सा कांड? सुंदर कांड। कौन सा कांड भैया? सुंदर कांड। आप लोग भी अपने घरों में सुंदर कांड वगैरह करा सकते हैं। पूजा पाठ अच्छी चीज़ है, पूजा पाठ कराना चाहिए। कम से कम जोने बहाने जिस दिन तक पूजा रहता है आदमी कम से कम वो दिन कोनो गलत काम नहीं करता है। <laughs> सबसे बड़ा तो फ़ायदा इंस्टेंट दिखता है, आगे हो ना हो लेकिन कम से कम उस दिन आदमी कुछ नहीं करता है। जिसके घर में हरि कीर्तन होता है या यज्ञ वगैरह होता है, या मुस्लिम में जिनके घर में कुरान खानी होता है, कम से कम वो उस दिन कुछ गड़बड़ नहीं करता है, भाई आज पूजा पाठ है, <laughs> हटाओ यहाँ पे ये कांड। अब देखिए महाभारत रामायण जो है ना, ये तो है भैया क्या चीज, एक काव्य है, लेकिन एक्चुअली में रामायण एक लीला है। लीला मतलब समझते हैं मैच फिक्सिंग। पहले से रामायण में हर चीजें क्या थी, फिक्स थी, लेकिन हमारे देश की शिक्षा व्यवस्था इतनी चौपट कि हमें और आपको समझने का मौका ही नहीं दिया और इसे एक धार्मिक किताब बाँध के रख दिया। यहाँ रामायण को अक्सर कहा जाता है रामलीला। देखते हैं ये राम जी की क्या थी, लीला थी। राम जी की क्या थी, लीला। अगर आप इसके छोटे से छोटे चीजों को अगर आप समझेंगे।
कोई भी चीज़ को अगर समझेंगे, छोटे से छोटे चीज़ को, तो आज के जीवन में आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। अच्छा ये बताइए, राजा दशरथ जी की पत्नी थी, वो कौन सी पत्नी थी जिन्होंने रथ में उंगली डाल के उनसे वचन मांगा? कौन थी? कैकेयी। उन्होंने क्या कहा था राजा दशरथ जी ने कि हम तुम्हें एक वरदान देंगे। बदले में उन्होंने क्या कहा कि हम उचित समय आने पर आपसे क्या मांगेंगे? वरदान। याद रखिएगा, आज के जीवन में अगर आप किसी से कमिटमेंट करते हैं तो तुरंत पूरा करवा लीजिएगा। ऐसा मत कहिएगा कि उचित समय आने पे हम तुम्हारे लिए करेंगे, वरना आने वाले समय राजा दशरथ जी की मृत्यु का कारण भी बने थे राम जी का वनवास। कौन बर्दाश्त करेगा वहाँ पर राम जी का? लक्ष्मण जी को तो वनवास नहीं था, वो तो साथ में चले गए थे भाई के स्नेह में चले गए थे कि नहीं? तो ये आप इसका ध्यान रखें, ये क्या चीज़ था? ये आने वाले कलयुग के लोगों को दिखाने के लिए एक प्रेरणा की स्रोत थी। देखिए, आज उन सबको पता था भगवान जी को आने वाले समय में एग्रीमेंट वगैरह बहुत होगा, बिज़नेस उजनेस आगे जाएगा, जीएसटी उएसटी, तो कैसे खुल के थोड़े बोलेंगे कि एग्रीमेंट में ऐसे ऐसे मत करना। वो दिखाया गया था कि इस लीला को समझिए और अपने आने वाले जीवन में 100-200 साल, हज़ारों साल बाद आप इस जीवन में याद रखिएगा कि अगर आप किसी के प्रति एहसानमंद है तो उसका एहसान तुरंत चुकाइए। उसको अगर फ्यूचर पे टालेंगे तो हो सकता है कि आपको ऐसा जगह आके चोट देगी, फिर आपको भी काम खत्म हो जाएगा यहाँ पे। तो अभी याद रखेंगे यहाँ पे आप इस रामायण में बहुत सारी चीजों को देखेंगे जो आज के वक्त में आपको अपने जीवन में बहुत काम देंगे। जब लक्ष्मण जी हिरन को ढूँढने गए थे, वो एक क्या किए थे? लक्ष्मण रेखा खींचे थे और सीता जी से क्या कहते कि सीता जी आप इसके बाहर नहीं जाइए, कभी नहीं जाती उसके बाहर, कभी नहीं जाती। यदि रावण साधु का भेष नहीं बनाया होता तब। तो ये क्या ये क्या संदेश देना चाहता है कि हर साधु के वेश में समझा आया हुआ व्यक्ति संन्यासी नहीं होता है। कलयुग के भेष में अगर कोई भी आपका साधु बन के आता है तो हो सकता है कि वो आपके लिए लक्ष्मण रेखा पार कराने के लिए आया है। इसलिए आँख बंद करके भरोसा नहीं कीजिएगा, क्योंकि सीता जी जैसी जब वो भगवान की पत्नी जब धोखा खा सकती है तो हम जैसे तुच्छ मानव लोग की औकात कौन सी औकात है हमारी? और आज भी देखिए आपको तांत्रिक लोग किसी किसी नाम पे आपको ठगेंगे। ये एक लीला है, लेकिन हमारी सिस्टम में जब अंग्रेज़ आए थे तो इस तरह से पढ़ा के गए कि हमारे और आपके दिमाग पे एक ताला मार दिया कि बौद्ध ग्रंथों में कुछ भी है तो आप इसे नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि आपके दिमाग पे ताला मारा गया है कि आप हिंदू हैं, आप मुसलमान हैं, आप सिख हैं। अरे भाई, महात्मा बुद्ध ने कह के गए थे क्या कि हमसे तुमको कोई भी बौद्ध लोग ही हमसे अपनी तमन्नाओं को मांगना या हमारी मन्नत मांगना, अगर कोई मुस्लिम या हिंदू हमसे कोई प्रार्थना करेगा तो हम पूरा नहीं करेंगे। क्या मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहते क्या कि अगर हमसे कोई सच्चे दिल से मुस्लिम अगर हमसे अपनी प्रार्थना करेगा उसने मुसीबत में तो हम उसकी पूजा नहीं, प्रार्थना को नहीं सुनेंगे, कहेंगे भाग तो मुस्लिम है, क्या कहेंगे? नहीं। लेकिन हम लोग 200 साल तक अंग्रेज़ों के गुलाम रहे। देखिए मुगलों के वक्त में भी हमारी संस्कृति पे आंच आई थी, मुस्लिम शासक के वक्त आई थी, लेकिन उन लोग की सोच दूरदर्शी नहीं थी, वो केवल हमारे सामाजिक क्षति की है। लेकिन जब अंग्रेज़ का शासन आया ना, मेंटली बर्बाद कर दिया सब।
जिसका खामियाजा आज भी हमें भुगतना पड़ता है। जबकि यह साफ़ संदेश था राम जी का कि देखिए हमारी खुद की पत्नी भी धोखा खा सकती है तो आप आदमी किस दे। इसलिए जब कभी भी कोई धार्मिक चीज़ में अगर आए तो उसे एक बार जाँच परख लीजिएगा। हम ये नहीं कहते हैं कि सब गलत है, लेकिन जाँच परख ज़रूर लीजिएगा। जब लक्ष्मण जब लंका में जाया जा रहा था तो लंका में जब जाने के वक्त में भी देखिएगा, जब वानर लोग पुल बना रहे थे, वानर लोग क्या बना रहे थे? पुल बना रहे थे, तो उसमें गिलहरी भी ईंटा लेके ढोती थी सब। अब गिलहरी की औकातें कितना, इतनी इतनी ईंटा लेके घूम रहे थे, देखो बंदर उठा के फेंक दिया गिलहरी को, क्योंकि भाग यहाँ से डिस्टर्ब करने आई है यहाँ पे। तो राम जी के पास गिरी थी और उसको तो चोट वोट लग गया, तो राम जी अपने उंगली से ऐसे सहला दिए थे, तो गिलहरी के ना पीठ पर आप देखेंगे ना तीन ठो निशान होता है, गिलहरी के पीठ पर तीन निशान होता है। तो ये कहा गया कि राम जी का ये क्या है, निशान है। और राम जी ने अपने जीवन का सबसे बड़ा उपदेश उस बंदर को बुला के दिए थे, वानरी सेना को, कहते इधर आओ, सबका क्लास लिए थे, चलो सब लोग यहाँ मारा कैसे वहां पे। और उन्होंने, राम जी गुस्सियाने वाले नहीं थे, लक्ष्मण जी इतनी भड़कीले टाइप के थे, नाके काट दिए सुपने खा। आज भी हर लड़की किसी भी लड़के को प्रपोज करने से डरती है, क्योंकि उसको याद है ससुरा हमरा एक बार रामायण के समय लक्ष्मण जी काट दिए थे। लड़का डरता है कि कहीं तमाचा मत मार दे, लड़की डरती है नकिए मत काट दे। <laughs> खैर ये मजाक वाली बात है, इसको सीरियस नहीं ले। तो राम जी ने क्या कहा था कि देखो, मायने ये नहीं रखता है कि तुम कितना किए हो, मायने ये रखता है तुम कितना कर सकते हो। बंदर लोग जो है वानरी सेना, तुम्हारी क्षमता ज्यादा है, तुम बड़े बड़े पत्थर को उठा सकते हो, लेकिन गिलहरी ने उतना बड़ा पत्थर उठाया जितनी इसकी औकात थी। इसलिए अगर कामयाब होना चाहते हो तो ये मत सोचना आज के समय में कि तुमने कितना पढ़ाई किया, बल्कि अपने आप से पूछना कि आज हम कितना पढ़ सकते थे। समझ में गया? इसलिए हम आज भी इस गिलहरी को अपने पास रखते हैं। जिस दिन हमको थकान होने लगती है, हम इसको देखते हैं तो राम जी की बात याद आती रखती है कि ये मरा हुआ जिंदा इसमें रहेगा। हमको आज भी जब भी थकान होती है तो हम इसको देखते हैं, याद आती है कि जिंदगी में ये मत सोचना तुमने कितना किया, सोचना कि तुम कितना कर सकते थे। समझ में आया कि नहीं? आज हमारा छह मिलियन हो गया, छह मिलियन आ, कल ही हो गया था, रात में हो गया था कल ही। आप हम सोचे बताएं आप। चलिए अब मेन टाइम पे आते हैं यहाँ पे। तो पहला आपने ये देख लिया, उसके बाद आपने देखा कि लक्ष्मण जी को क्या लग गया था, तीर लग गया था, और शक्ति बाण के नाम से वो तीर था, बहुत खतरनाक उसमें मंत्र वगैरह था। पहले के जमाने में तीर खतरनाक नहीं थे, मंत्र खतरनाक थे। उस जो कुछ पढ़ के मार देता था रावण वगैरह मार यहाँ पे। तो आप जरा देखिए, राम जी के अपने भाई को जब तीर लगा था तो राम जी विष्णु भगवान के अवतार थे। एक बार राम जी उस तीर लगे हुए जगह पे हाथ रख देते तो क्या वो जख्म सही नहीं हो जाता?
हो जाता कि नहीं? लेकिन राम जी तो भैया ठहरे भगवान, उन्हें पता था कि आने वाले कलयुग में बहुत सारे ऐसे तांत्रिक घूमने लगेंगे जो कहेंगे कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम ने जो जख्म, जो मंत्र पढ़ा था, मैं उसी मंत्र को पढ़ के आपके ए के फोर्टी सेवन का गोली लगा है, साफ कर देंगे, बिच्छी काटा है साफ कर देंगे, सांप काटा है साफ कर देंगे। इसलिए राम जी अपने भाई को तड़पते हुए छोड़े और कहें हनुमान जी को कि जाइए आप हिमालय से संजीवनी बूटी लाइए, जो हनुमान जी को दिखाता है कि यदि समय रहते अगर आप मेडिकल सुविधा ला सकते हैं। आज के समय में अगर आप देखेंगे, मजाक में सेंस में ना लेंगे तो आज के समय में वो एम्बुलेंस को दर्शाता है। आप इसे मजाक के सेंस में ना लेंगे तो आज के समय में एंबुलेंस को दर्शाता है और मेडिकल दवाओं को दिखाता है कि अगर आपको कोई तकलीफ है तो आप तुरंत जाइए डॉक्टर के पास, देर मत कीजिए और दवाइयां लाइए, वरना राम जी को क्या, आपको क्या लगता था राम जी के पास शक्ति है ना है, अरे भाई साहब बड़का बड़का लीला करके आए यहाँ पे वहां जो दिखाता है। लेकिन आज के समय में हम लोग, क्योंकि भारत अंग्रेजों को पता था कि भारतीयों का शास्त्र में ऐसा चीज है कि अगर ये ससुरा पूरा अच्छा से जान जाएगा सब ना, तो हमारे इंग्लैंड को पीछे छोड़ के चल जाएगा। लेकिन उन्होंने इस चीज को दबा दिया, रामायण को केवल किताब रख दिया, ना कि उसे केस स्टडी में बता दिया। जबकि हार्वर्ड, ऑक्सफोर्ड जैसी यूनिवर्सिटी में ये सब चीजों को केस स्टडी पे पढ़ाया जाता है कि देखो राम जी ने क्यों नहीं उस चीज को सही किया, क्योंकि इसका 800 साल, 200 साल, 1000 साल बाद क्या असर पड़ेगा। उस ससुरे हमरे किताब पढ़ के आगे बढ़ गए सब, हम लोग को थरिया थमा दिया, तू रामायण पे लड़, तुम महाभारत पे लड़, हम हिंदू, तुम मुसलमान, तुम सिख, तुम ईसाई। यहाँ लेकिन आज भी हम लोग नहीं समझते इस चीज को, आज भी आप लोग समझिए इस चीज को। और दूसरा देखिए, आप आगे हर चीज को अगर आप देखेंगे, बहुत सारा चीज हुआ रामायण महाभारत, उसमें देखेंगे आप रावण मारा गया, क्यों? अपने भाई को क्या किया था, बता दिया था। जबकि रावण नहीं मारा जाता अगर वो अपने भाई को नहीं बताता कि मेरी नाभि में अमृत। इसलिए ये क्या दर्शाता है, ये यही दर्शाता है कि अगर आप किसी राज को चाहते हैं छुपा लेना, इसका सबसे अच्छा तरीका है कि किसी को ना बताएं। क्योंकि अगर आप अपने करीबी को कोई राज बताते हैं तो करीबी का भी कोई ना कोई करीबी होता है। इसलिए अगर आप चाहते हैं तो किसी को ना बताएं, स्पेशली महिला को तो बताइए मत। आप बुरा मानिएगा लेकिन ये चीज हकीकत है। किसी महिला को बताइएगा ना, हाई बात मत बताना, तो अपनी सहेली को बताएगी और उसको भी कहेगी किसी को बताना नहीं, और वो पूरा लॉज पीट देगी हल्ला, और सबको यही बात कहा जाएगा किसी को बताना नहीं। पहले के वक्त में मीडिया नहीं था तो महिलाएं ही मीडिया का काम करती थी। कोई खबर पहुंचाना है एगो दादी को कह दो, पूरा मीडिया का काम हो। तो इस चीज को आप समझिए, ये केस स्टडी है। राम जी बड़ा बड़ा लंका जलाया गया, ये हुआ, ये सारा चीज, लेकिन जब वनवास काट के जब वो घर आए तो घर पे आए तो सबको पता है कि सीता जी तिरासी दिन तक लंका में थी। लेकिन रावण को श्राप भी तो था कि अगर वो सीता जी को गलत नियति से टच भी करता है तो भस्म हो जाएगा, था कि नहीं था? पूरी दुनिया जानती थी कि सीता जी एकदम पवित्र है। लेकिन जब वो अयोध्या पहुंची तो राम जी के लोगों ने सवाल उठा दिया कि सीता जी को अग्नि परीक्षा देनी पड़ी। सवाल उठाया गया था कि नहीं उठाया? तो राम जी कभी नहीं चाहते थे कि वो अपनी पत्नी को, जगत जननी माँ सीता को वो अग्नि परीक्षा में बैठाएँ। लेकिन समाज में आकर उन्होंने कहा कि नाइन्टी नब्बे परसेंट लोग को विश्वास है कि सीता जी क्या है, एकदम पवित्र है। इवन कि अशोक वाटिका में रावण रखा था तो उसके अंदर भी बहुत ज्यादा इंसानियत थी। और कहा भी, मतलब एक रावण के, बहुत से लोग रावण की इंसानियत को भी कहते हैं और कहते भी हैं कि सीता जी को पवित्र लौटाया गया था। तो ये राम जी की मर्यादा, राम जी की बहादुरी तो थी ही, लेकिन इससे कहीं ज्यादा रावण की इंसानियत भी थी। और जो दशहरा के दिन रावण को जलाते हैं तो एक नहीं, एक कोटेशन आता है, ये रावण भी बोलता है मुझे आग लगाने वालों जरा ये बताओ इस भीड़ में राम कौन है। लेकिन हम लोग दशहरे में उस रावण को जलाते हैं। हकीकत देखिएगा तो उससे नीच और आदमी आज हम लोग बन के बैठे, हम लोग से कहीं ज्यादा इंसानियत उस रावण में था उस वक्त। लेकिन राम जी अयोध्या आए ना तो 90 परसेंट लोगों को पता था, 90 परसेंट लोग खुश थे कि आज हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम राम आ गए। लेकिन उस समय भी लोगों की कमी नहीं थी, लोग की कमी उंगली उठाने की नहीं थी, लोगों ने भगवान पर उंगली उठा दिया और भगवान ने सोचा कि चलो ना हम अग्नि परीक्षा दे देंगे, जगत जननी माँ सीता तो पवित्र ही है, अग्नि परीक्षा में क्या हो जाएगा, सफल तो हो ही जाएँगे। हुआ भी वही, माँ सीता अग्नि परीक्षा में बैठी और कहा गया भैया अगर पवित्र रहेंगी तो आग नहीं जला पाएँगी और अब अपवित्र है तो आग जला देगी। क्या सीता जी को आग जला पाई थी? नहीं। लेकिन हुआ क्या उसके बाद, जब सीता जी आई तो रो दी। ये दुनिया से मतलब नहीं था, ये राम जी आपसे मतलब था। राम जी आपने ही जब हम पे कह दिया अग्नि परीक्षा के लिए तो ये दुनिया मेरे किसी काम के नहीं। वो धरती माँ से जन्मी थी और धरती माँ में समा गई। जो क्या दर्शाता है कि जीवन में आप कितने भी बढ़ जाइएगा लोग आप पे उंगलियाँ जरूर उठाएँगे। जब राम जी को नहीं छोड़ा लोगों ने उंगली उठाने में तो हमारी और आपकी क्या औकात है। और ये यही बताता है कि राम जी अगर उन 10 परसेंट लोगों को डांट देते ना, चल भाग यहां से, तो मां सीता को अग्नि परीक्षा नहीं देनी होती। लव और कुश को छोड़कर मां सीता कभी नहीं जाती, बचपन में बेचारे रोते रह गए। इसलिए अगर दो कौड़ी के लोगों को अगर खुश करने के चक्कर में रहेंगे तो आपका अपना जीवन बर्बाद हो जाएगा। राम जी का पूरा परिवार बर्बाद कर दिया इन दो कौड़ी के लोगों ने यहाँ पर। इसलिए जीवन में याद रखिएगा, जब भी आगे बढ़ेंगे लोग आप पे सवाल उठाएँगे। लेकिन हमारे अंग्रेजों ने ये बर्बाद कर दिया। आज किसी मुसलमान को कहिएगा ना रामायण की तुम्हें पाठ सुनाते नहीं सुनेगा। और इवन कि आपको अगर कोई कुरान की बात सुनाएगा तो आप अगर दूसरे धर्म के तो आप भी नहीं करें। ये कोई किसने ये जहर बोया हमारे अंदर, किसने? हाँ भाई साहब, ये 200 साल जो अंग्रेज गए सब ना, अंग्रेज भाई साहब बहुत दिमाग वाले थे। वो लोग को पता था कि भाई साहब तलवार की ताकत से, देखिए मुगल जब आए थे सब तो वो तलवार से लोगों को काटे थे सब, और अंग्रेज आए सब तो कलम से लोगों को काटा गया। और वो खुद लिख के गए थे, the power of pen is more than the power of sword. कलम की ताकत तलवार से ज्यादा होती है। हमारा वैचारिक नपुंसक बना के चले गए सब अंग्रेज, हमारी शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद कर दिया। और इसे लड़ने का काम किया था राजीव दीक्षित ने, और इसमें किसी न किसी की चाल थी जिन्होंने राजीव दीक्षित को आकस्मिक मृत्यु कर दिया। और जो हमारे वैचारिक वैचारिकता को एक ग्लोबल लेवल पर ले जा रहे थे। तो खैर, आप भी समझते हैं, इस सब चीज़ में मत पड़िएगा, धार्मिक चीज़ें गलत होती है। लेकिन हम लोग इसके शिकार हुए हैं, हम लोग को शिकार बनाया गया है ये अंग्रेज़ों ने। सज्जनों को समझ में नहीं आता। धीरे धीरे विकास होगा, लेकिन आप अगर समाज को देखेंगे ना तो समाज का एक ऐसा हिस्सा है जो अब अब इस सब चीज़ों से हट रहा है। उसे नहीं मतलब है कि धार्मिक चीज़ें क्या है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई क्या है, वो अब इंटेलेक्चुअल पे जा रहा है। लेकिन समाज का एक हिस्सा ऐसा भी है जो ससुरा इसमें और ज़्यादा क्या होते जा रहा है, बनते जा रहा है। अगर आप पढ़े लिखे हैं, आप इस चीज़ को समझिएगा। तो रामायण क्या है? एक तरह की लीला है जो बताता है कि भाई साहब आप सबको संतुष्ट नहीं कर सकते। बेहोश हो गया क्या कोई? अभी के समय में मोदी जी सबको बना रहे हैं। देखिए बाबू, आप ध्यान से समझिए, ऐसा नहीं है, बैठिए। देखिए आप, अगर आप पॉलिटिक्स, पॉलिटिकली देखिएगा तो शायद हम और आप भी अगर प्रधानमंत्री रहेंगे ना तो शायद बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे और आपके करने के लिए, क्योंकि वहाँ बैठे हुए आप लोग, आप जैसे सोचिए वहाँ बैठे आपको बैठने के लिए सीट नहीं मिला है, यहाँ लड़के ज़मीन पे बैठे हैं, आपकी शिकायत है गेट खोलना, लेकिन सब अपनी शिकायत जानता है, किसी को पता हमारा सामने तकलीफ़ कौन चीज़। तो जब आप एक बड़े लीडर हो जाते हैं ना, एक और रही बात मोदी जी की, कहते हैं कि मोदी जी भी मतलब ये कर रहे हैं, सबसे बड़ा इस देश में करप्शन का काम किसने किया था? अंग्रेज़ों ने किया था। देखिए ध्यान से, उन्होंने किस तरह से चोट किया था। उन्होंने क्या किया कि जब भारत में कहीं भी गलत काम होता था और कोई भी व्यक्ति उस गलत काम के खिलाफ आवाज़ उठाता था तो उसके घर को जला देते थे सब अंग्रेज़, और उनको अंडमान निकोबार में ले जाकर फांसी दे देते थे सब। और ये काम उन्होंने 200 साल तक किया। 200 साल में चार पीढ़ियाँ आ जाती हैं, क्योंकि एक पीढ़ी व्यक्ति की लगभग 50 मानी जाती है कि 50 साल के बाद आदमी किसी काम का नहीं रह जाता है। तो चार पीढ़ियों के अंदर अंग्रेज़ों ने थोड़ा थोड़ा स्वीट पॉइजन देते गए कि तुम गलत के खिलाफ आवाज़ मत उठाओ, मत उठाओ, मत उठाओ, तुम्हारा घर तोड़ दिया जाएगा, घर जला दिया जाएगा, फांसी दे दिया जाएगा, जेल डाल दिया जाएगा। चार पीढ़ियों के बाद जब हमें आज़ादी मिली तो हमारे अंदर वो डीएनए में ये डर घुस चुका है। हमारे सामने हमारे गाँव का दो कौड़ी का मुखिया नाली बनाता है तो उसमें बारह एक का सीमेंट का मसाला डालता है, लेकिन हम आवाज़ नहीं उठा पाते हैं। अगर हर गाँव से आवाज़ उठने लगे तो किसी के बाप की औकात नहीं जो गलत काम कर सके। करप्शन तो हम लोग बढ़ाते हैं, हमें डर है, हम सवाल उठाते हैं अपने प्रधानमंत्री पे, हम सवाल उठाते हैं मुख्यमंत्री पे, अपने पे सवाल उठाएँ कि हमारी औकात नहीं है कि हम अपने मुखिया के सामने आवाज़ उठा सके। और ये जो लोग कहते हैं करप्शन वाले, ये गांधी को गाली देते हैं। गुलामी में वही गांधी था जो अंग्रेज़ों की महारानी के खिलाफ आवाज़ उठा दिया था कि तुम गलत हो, और हम लोग अपने मुखिया के खिलाफ आवाज़ नहीं उठा पाते। ये वैचारिक नपुंसक बना के चले गए अंग्रेज़ हमें। हाँ। ये हम हम आप उठा सकते हैं, आपको नहीं पता आपके गाँव में ऐसे मुखिया ने गलत काम किया, सड़क का पैसा लूट लिया, आपके सामने लिखा, लेकिन पूछ सकते हैं? नहीं पूछ सकते। आप पूछेंगे क्यों? नरेंद्र मोदी से, क्योंकि पता है कि वो कुछ नहीं कर सकता है आपको। लोकतंत्र में रहते हैं।
लेकिन मुखिया के सवाल नहीं पूछ सकते, जानते हैं मुखिया कल को उठवा लेगा आपसे। उठवा लेगा कि नहीं उठा लेगा? आप नीतीश कुमार को गरिया देते हैं, क्योंकि जानते हैं कि वो बेचारा उनको संविधान ने हाथ बाँध के रखा है, कुछ नहीं कर सकता। अपने गाँव के वार्ड मेंबर को कुछ नहीं कर सकते, उठा लेगा, राते को धो देगा, चार लाठी, शांत दे देगा और सब गांधीगिरी निकल जाएगा वहाँ। जिस दिन भारत के 120 करोड़ 130 करोड़ लोगों के 260 करोड़ हाथ एक साथ अगर उठ जाए करप्शन के खिलाफ, किसी के बाप की औकात नहीं है जो भारत माँ का एक रुपया लूट के दिखा सके। लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं? हमारे जैसे टीचर ज़्यादा जान फड़फड़ाएगा तो मरवा देगा सब ससुरा हमरो को। <laughs> ज़्यादा राजीव दीक्षित भी अंग्रेज़ों के खिलाफ ऐसे ही उठ रहे थे। वो वो 200 साल पहले की चीज़ों को उठाए थे। हमारे <laughs> उड़ा देगा सब। यहाँ पहले ही छह सात को बम चल चुका है। <laughs> लेकिन ऐसा नहीं है। हमारे, आप देखिए, बम चलने से पहले भी जो मेरी विचारधारा थी और आज भी वही है। हम जितना हो सके अंग्रेज़ों ने जो जहर दिया था उसको निकालने का हम काम करेंगे। आखिरी सांस तक जब तक रहेगा इन अंग्रेज़ों की जो वैचारिक गतिरोध हमारे साथ दे के गए हैं उसे निकालने का कोशिश करेंगे। एक भी भारत माँ के संतान को अगर हम सही रास्ते पर लाएँगे तो हम समझेंगे मेरा जीवन सफल हो गया। ये आपका कर्तव्य बनता है, आप इसे आवाज़ उठाइए। और आज आवाज़, कोई कुछ नहीं कर सकता है, कोई कुछ नहीं कर सकता है। अरे भाई, अंग्रेज़ जब हम लोग लड़ के गुलामी ले लिए, गुलामी से आज़ादी हो गए तो मुखिया कौन चीज़? लेकिन आप इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हैं। आवाज़ तब उठाइएगा जब आप अपने गाँव को सुधार सकते हैं। तब जब आप अपने गाँव को सुधारने में तकलीफ़ होती है। अरे देश के प्रधानमंत्री को देश सुधारने में कितनी तकलीफ़ होती है। बहुत टाइम लग, किसी की बात करते हैं, हमको मोदी जी से कोई एक, एक वीडियो बनाए थे हम, लड़का कमेंट किया था, सर आप मोदी जी के भक्त हो गए तो नीचे एक लड़का उसका रिप्लाई दिया था, कल वाला वीडियो देख लो। <laughs> हम मिडिल वाला काम नहीं करते हाँ या ना। जब जब कोई गलती सरकार से होती है, किसान आंदोलन किसी चीज़, हम सीधा विरोध कर देते हैं। चाहे अगर गलत है तो गलत, सही है तो सही। बीच वाला रास्ता हम अंग्रेज़ वाला काम नहीं करते हैं। तू नहीं होता है। आप भी आवाज़ उठाइए। तो आप मेरे ख्याल से आप रामायण समझ गए हाँ? इसको कहानी मत समझिए। क्या है ये? लीला है। समझ आ गया लीला? तो कहते हैं राम लीला। <laughs>